नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल aman prayas gk GS जिसमें जिस तरह की फ्रेंड्स आज है आपका ग्यारह सितंबर ग्यारह सितंबर को आपका थर्ड शिफ्ट का एग्जाम था जो कि SSC mts का, जो कि आपका समाप्त हो गया है। तो थर्ड शिफ्ट में आपके टोटल पच्चीस जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे, उनमें से लगभग बाईस से तेईस प्रश्न जो कि मुझे प्राप्त हो गए। उन सभी प्रश्नों को देखेंगे आंसर के साथ, जो कि सौ परसेंट आपका एक्यूरेट रहेगा, प्रश्न भी और आंसर भी। साथ में जिनका आगे एग्जाम है उनके लिए उससे जरूरी एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखेंगे उस प्रश्न से, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स बिना किसी देरी के। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि पीडीएफ से ही अब जा रहे सारे जो प्रश्न आपके रिपीटेड हो रहे हैं, ठीक है। तो देखिए पहला जो आज का जो प्रश्न पूछा गया था आपका कि ग्राम रक्षक, ए, ग्राम रक्षा रक्षक योजना यानी कि विलेज डिफेंस गार्ड स्कीम किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में शुरू किया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका जम्मू कश्मीर, ठीक है। अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर राज्य में ग्राम रक्षा रक्षक योजना शुरू करने की घोषणा की गई थी। ये योजना तब शुरू की गई थी जब जम्मू के सीमावर्ती इलाकों में सुरक्षा बनाने के प्रयास से आजादी का अमृत महोत्सव आयोजित किया गया था। इसके अलावा इस योजना के तहत जम्मू कश्मीर राज्य के सभी ग्राम सीमाओं के निकट सामुदायिक प्रतिष्ठानों और बुनियादी सुविधाओं की सुरक्षा की जिम्मेदारी भी ग्राम रक्षा कार्ड से ही ली जाएगी। इसकी पुष्टि किसने की थी, तो अधिकारियों ने वहां की की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स आपका जम्मू कश्मीर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि जिन लोगों का आगे SSC mts का एग्जाम है उनके लिए, ठीक है, SSC mts में अभी तक जितने भी शिफ्टों में एग्जाम हुए हैं आज मिला दे तो तकरीबन अठारह अठारह शिफ्टों में एग्जाम है जो कि आपका कंडक्ट हो चुका होगा। तो अठारह शिफ्टों का पीडीएफ साथ में आगामी ये जो भी आगे जो भी जितने भी शिफ्ट में एग्जाम होंगे उन सभी का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो मात्र बीस रुपये में आप इसे प्राप्त कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, दोनों में से किसी व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा, ठीक है। आपको जीके जीएस करंट अफेयर्स के सारे प्रश्न विद एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ मिलेंगे, जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। ये आपकी हिंदी और अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में आपका उपलब्ध होगा। लेकिन एसएससी दो हज़ार तेईस का पीडीएफ लेना चाहते हैं, जो भी आपके एसएससी सीजीएल का, एमटीएस का, सीएचएसएल बाईस तेईस या एमटीएस बाईस तेईस सभी शिफ्टों का, सभी एग्जामों का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वो मात्र आपको सिक्सटी नाइन पे मिलेगा। उस वही प्रोसेस से आपको व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना होगा, सही प्रश्नों के साथ आपको इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी मिलेगा, ठीक है। तो जो भी लेना होगा उसका स्क्रीनशॉट या एसएससी दो हज़ार तेईस का लेना होगा तो एसएससी दो हज़ार तेईस लिख के व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा। SSC mts का लेना होगा तो SSC mts exam दो हज़ार तेईस लिख के व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा, तो और भी जानकारी आपको वहां पर मिल जाएगी, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो देखिए नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया था आपका कि महात्मा गांधी जी की आत्मकथा का क्या नाम था, ठीक है। ये प्रश्न आपका सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था, थर्ड शिफ्ट में भी पूछा गया है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका सत्य के साथ मेरे प्रयोग यानी कि the story of my experimental with truth, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये जो पुस्तक है आपका महात्मा गांधी ने इसे मूल रूप से कौन सी भाषा में लिखी थी, तो गुजराती भाषा में लिखे थे, ठीक है। इसका जो अंग्रेजी अनुवाद है उनकी अन्य पत्रिका यंग इंडिया में भी किस्तों में नजर आया है। इसका अनुवाद अगर बात आपसे पूछ दिया जाए या आपसे पूछ जाए कि इसका जो अनुवाद है अंग्रेजी अनुवाद किसने किया था, तो महादेव देसाई ने के द्वारा किया गया था, जो कि पहले भी आपका एग्जाम का पार्ट बन चुका है। इसके अलावा लाल कृष्ण आडवाणी के आत्मकथा का नाम अगर आपसे पूछा जाए, जो कि पहले भी पूछा जा चुका है, तो my country my life, ठीक है, आपको इसको याद रखने की जरूरत है। इसके अलावा ट्रूथ एवं truth love and little malice, ये किसके द्वारा लिखा गया पुस्तक है? तो खुशवंत सिंह के द्वारा लिखा गया पुस्तक है, इसको भी आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था कि पहला जो आम चुनाव है किस वर्ष हुआ था, तो इसका इसको हमने फर्स्ट सेकेंड शिफ्ट के वीडियो में ही डिस्कस किया था। जब आपसे पूछा गया था कि पहले आम चुनाव जो पहला लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे, उसी समय हमने आपको बताया था कि पहला जो आम चुनाव है वो आपका उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन बावन आपका में किया गया था, उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था, बावन में जाकर खत्म हुआ था। उसके अनुसार आपका ऑप्शन होगा तो आप उसको राइट कर लीजिएगा, ठीक है। आपका इक्यावन होगा चाहे आपका बावन ही होगा। भारत के पहले आम चुनाव के आंशिक परिणाम है जो कि आपका 10 फरवरी उन्नीस सौ बावन को घोषित किया गया था, ठीक है। इसमें जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस था उसने तीन सौ चौंसठ सीटें जो कि अपने नाम किया था। इसके अलावा कम्युनिस्ट पार्टी 16 सीट अपने नाम किया था और दूसरे नंबर की पार्टी थी। इसके अलावा जयप्रकाश नारायण की नेतृत्व वाली सोशलिस्ट पार्टी जो कि आपके तीसरे नंबर के थे, ठीक है। इसके अलावा 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी दो हज़ार उन्नीस सौ बावन तक आपका पहला जो आम चुनाव है जो कि आपका हुआ था, ठीक है। इसका जो गठन है आपका 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हो गया था और पहला लोकसभा का जो पहला सत्र था वो आपका 13 मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ था। पहले लोकसभा के जो अध्यक्ष थे आपके जी बी मावलंकर जी थे, जो कि आपके सेकेंड शिफ्ट के एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा गायक आंध्र प्रदेश से संबंधित है, जिसमें से एक ऑप्शन आपका सिस्तला जानकी, ठीक है, इस जानकी दिया गया था जो कि आपका बिल्कुल राइट आंसर था। सिस्तला जानकी की बात करेंगे तो उनका जो जन्म है आपका 23 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तीस को आंध्र प्रदेश की एक भारतीय पार्श्व गायिका और सामयिक संगीतकार के तौर पर हुआ था। उन्हें सम्मानपूर्वक जानकी अम्मा और दक्षिण भारत की कोकिला है जो कि कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर सिस्तला जानकी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया था कि द्वितीय जो गोलमेज सम्मेलन है उसमें किसने भाग लिया था, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है आपका महात्मा गांधी ऑप्शन में दिया गया था, जो कि आपका राइट आंसर हो जाएगा। द्वितीय गोल गोलमेज जो सम्मेलन है आपका 7 सितंबर 1931 को शुरू हुआ था और 1 दिसंबर 1931 को आपका समाप्त हुआ था। इसमें कांग्रेस ने भी भाग लिया था और कांग्रेस की ओर से जो नेतृत्व आपके भाग लिए थे वो आपके महात्मा गांधी जी ने भाग लिए थे। महात्मा गांधी जी के अलावा जो कांग्रेस के प्रतिनिधि थे वो आपके रंगास्वामी अयंगर थे, मदन मोहन मालवीय थे। इसके अलावा शोषित वर्ग के जो प्रतिनिधि थे वो आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इसके अलावा जो महिला प्रतिनिधि थी वो आपका सरोजिनी नायडू थी। इसके अलावा पहला गोलमेज सम्मेलन की बात करेंगे तो आपका इतिहास में टोटल तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ है जो कि आपका लंदन में आयोजित हुआ था। तो पहला आपका नवंबर 1930 में हुआ था, दूसरा आपका सितंबर 1931 में हुआ था, ठीक है। इसके अलावा तीसरा गोलमेज सम्मेलन नवंबर दो हज़ार उन्नीस सौ बत्तीस में आपका हुआ है, ठीक है। गांधी जी और कांग्रेस ने केवल दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और जो भीमराव अंबेडकर हैं वो तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। तो ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन तीनों गोलमेज सम्मेलन में आपके भाग लिए हैं, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया कि राज्यसभा की सदस्य के रूप में मनोनीत होने वाली पहली महिला कौन है या कौन थी, तो इसका राइट आंसर आपका रुक्मणी अनुनय देवी आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनका जो आपका कार्यकाल था उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक, यानी कि ये दो टर्म के लिए ये आपका राज्यसभा के सदस्य है जो कि बने थे, ठीक है। रुक्मणी रुक्मणी देवी अनुनय की बात करेंगे तो आपका भारतीय शास्त्रीय नृत्यंगना है, जिनका जो नाट्य शैली है वो आपका भरतनाट्यम है, जो कि आपका तमिलनाडु का शास्त्रीय संग नृत्य है। इसके अलावा नृत्य शैली के पुनर्जागरण का नेतृत्व किया था और मद्रास जो कि अब चेन्नई हो गया है वहाँ पर आपका कला क्षेत्र फाउंडेशन की इन्होंने स्थापना भी की है। इसके अलावा उन्नीस सौ छप्पन में इन्हें पद्म विभूषण से भी सम्मान पद्म भूषण से भी सम्मानित है जो कि किया जा चुका है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि पहली महिला अभिनेत्री जो कि राज्यसभा की सदस्य बनी है वो आपके नरगिस दत्त जी थे, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रश्न आपसे पूछा गया कि बोन मेरो को कौन सी कोशिका के द्वारा आपका मजबूती मिलती है, तो इसका तो 100% राइट आंसर नहीं पता, लेकिन हाँ बोन सेल आपका ऑप्शन में दिया गया था तो इसका राइट आंसर आपका बोन सेल हो सकता है। अगर गलत है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। बोन मेरो जिसे कि हम लोग हिंदी में अस्थि मज्जा भी कहते हैं, ये आपका अर्ध ठोस ऊतक है जो कि हड्डियों हड्डियों के स्पंजी जिसे रद्दी भी कहा जाता है भागों के भीतर है जो कि आपका पाया जाता है। तो बोन सेल क्या राइट आंसर है आप लोग कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट आपका है कालबेलिया नृत्य है जो कि किस तरह से संबंधित है, तो कालबेलिया जो नृत्य है वो आपका राजस्थान का एक लोक नृत्य है, तो राइट राइट आंसर आपका राजस्थान हो जाएगा। राजस्थान में आपका एक कालबेलिया समुदाय के लोग रहते हैं, उन्हीं के द्वारा ये नृत्य है जो कि किया जाता है। इसे कालबेलिया नृत्य के अलावा अलावा सपेरा नृत्य, स्नेक चामर नृत्य के नामों से भी आपका जाना जाता है। इसके अलावा 2010 में, ठीक है, यूनेस्को की मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सूची में आपका इसे 2010 में है जो कि शामिल किया गया था। इसके अलावा गुलाबो सपेरा इस नृत्य के एक प्रतिपादक हैं जो कि आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, तो उसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। इसके अलावा राजस्थान के अन्य पारंपरिक लोक नृत्य को देखें तो गैर इसका हो जाएगा राइट आंसर, कच्छी घोड़ी हो जाएगा, घूमर हो जाएगा, भवई हो जाएगा, ठीक है, ये सभी आपका राजस्थान के पारंपरिक लोक नृत्य है। इसके अलावा ऑप्शन में एक महाराष्ट्र दिया गया था, तो महाराष्ट्र के कुछ आपके लोक नृत्य में देखें तो लावनी हो जाएगा, धनगरी गजा हो जाएगा, लोक नृत्य हो जाएगा, कोली नृत्य हो जाएगा, तमाशा हो जाएगा, ये सभी आपके महाराष्ट्र से संबंधित लोक नृत्य थे। वहीं पर केरल की बात करते हैं तो केरल में आपका कथकली मोहिनीअट्टम जो कि आपका शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा थिरुवथिरकल्ली, चक्यार कुत्थु, ये सभी दोस्तों आपका केरल का शास्त्रीय लोक नृत्य है और शास्त्रीय नृत्य है। इसके अलावा गुजरात के शास्त्रीय नृत्य की बात करेंगे तो डांडिया रास, सॉरी शास्त्रीय नहीं आपका लोक नृत्य की बात करेंगे तो डांडिया रास, गरबा, टिप्पणी पधार, ये सभी आपका गुजरात का लोक नृत्य हो जाएगा। वहीं पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि सिरपुर जो तीर्थ है वह आपका किस राज्य में स्थित है, तो सिरपुर दोस्तों आपका भारत के छत्तीसगढ़ में आपका ये स्थित है। सिरपुर महानदी के तट पर स्थित एक पुरातात्विक स्थल है। इस स्थान का प्राचीन नाम है श्रीपुर। ये एक विशाल नगर हुआ करता था, तो ये दक्षिण कौशल की राजधानी हुआ करती थी। सोमवंशी नरेशों ने यहाँ पर राम मंदिर और लक्ष्मण मंदिर का निर्माण कराया था और ईंटों से बना प्राचीन लक्ष्मण मंदिर आज भी यहाँ की दर्शनीय संस्थान है या सॉरी स्थान है और उत्खनन में ये प्राचीन बोर्ड मठ भी पाए गए हैं, ठीक है। तो आपका छत्तीसगढ़ राइट आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि 2023 आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का जो फाइनल है वह आपका कहाँ पर हुआ था? 2023 का जो आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन का जो फाइनल है वो फ्रेंड्स आपका लंदन के केनिंगटन ओवल में आपका हुआ था। किसके किसके बीच हुआ था? तो ये दोस्तों आपका ऑस्ट्रेलिया और अपने देश भारत के बीच में हुआ था। किस डेट को हुआ था? तो 7 से 11 जून के बीच है जो कि आपका खेला गया था। इसके अलावा विजेता कौन बना था? तो विजेता फ्रेंड्स आपका दुर्भाग्यवश आपका विजेता ऑस्ट्रेलिया बन गया था और जो हमारे भारत हैं वो दोस्तों आपका रनअप बन के रह गया था। इसके अलावा ये दोस्तों 2023 का जो आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप था वो आपका दूसरा संस्करण था, ठीक है। पहला संस्करण आपका वो भी दोस्तों आपका न्यूजीलैंड और भारत के बीच फाइनल खेला गया था, जिसमें आपका विजेता बना था न्यूजीलैंड, ठीक है। इस बात को याद रख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा संगीतकार आपका भारत रत्न से सम्मानित है? तो हमने कल ही एक आपको वीडियो कराया है भारत रत्न से सम्मानित आठ ऐसे कलाकार जिन्हें भारत रत्न मिला है। तो अगर आप लोग वो नहीं देखे हैं तो जाके देख लीजिएगा, वहाँ से एक प्रश्न आपके शिफ्ट में हमेशा देखने को मिलेंगे जब भी आपका कोई भी सब्जेक्ट में कोई भी एग्जाम होगा, ठीक है। तो आपको जाइएगा तो हाल ही में आज कल ही के सेक्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो भारत रत्न सम्मानित संगीतकार की बात करेंगे तो लता मंगेशकर आपके ऑप्शन में लिखा गया था जो कि राइट आंसर था। इसके अलावा अगर आपसे वहाँ पर पहली संगीतकार के नाम पूछता और ऑप्शन में आपका एम एस सुब्बालक्ष्मी होता तो एम एस सुब्बालक्ष्मी आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत से सम्मानित सम्मानित पहली संगीतकार थे। इसके अलावा उन्नीस सौ निन्यानवे में आपके पंडित रविशंकर को दिया गया था, जो कि दोस्तों आपके क्या हैं तो एक सितार वादक हैं। 2001 में आपका उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जी को दिया गया था, जो कि फ्रेंड्स आपका एक क्या है शहनाई वादक हैं। इसके अलावा 2001 में ही लता मंगेशकर जो को भी दिया गया था, जो कि एक क्या है एक आपके गायिका हैं। इसके अलावा 2009 में आपका पंडित भीमसेन जोशी को दिया गया है ये पुरस्कार, जो कि आपका क्या है तो एक आपका ये आपके हिंदुस्तानी संगीत से संबंधित क्या है गायिका है। इसके अलावा 2019 में किसे दिया गया है तो भूपेन हजारिका को दिया गया है, जो कि आपका क्या है एक गायिका है, उनका जो संबंध है आपका असम राज्य से है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाने की जो घोषणा है किसके द्वारा किया गया था, तो इसका राइट आंसर आपका संयुक्त राष्ट्र महासभा आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो अंतर्राष्ट्रीय जो शांति दिवस है वो दोस्तों आपका मनाया कब जाता है, तो ये दोस्तों आपका इक्कीस सितंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा इससे पहले आपका 2022 में मनाया गया था, उसके लिए जो थीम था आपका नस्लवाद का अंत शांति की स्थापना, इसका थीम हुआ करता है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस की बात करेंगे, यह कब मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय जो अहिंसा दिवस है वह आपका 2 अक्टूबर किसके जन्म दिवस के ऊपर मनाया जाता है, तो आपके महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया कि कैल्शियम हाइड्रोजन का अन्य नाम क्या है, तो भूजा चूना आप लोग जानते हैं, तो इसका राइट आंसर भूजा चूना या स्लेक्ड लाइम हो जाएगा, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक अकार्बनिक यौगिक है जिसका अनुसूत्र अगर आपसे पूछा जाए तो C A O C A O H two आपका इसका राइट आंसर होगा। इसे परंपरागत रूप से शामिल चूना या भूजा चूना या स्लेक्ड लाइम है जो कि कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा जो एक बैंक है जो कि माइक्रो फाइनेंस बैंक है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका बंधन बैंक दिया गया था, जो कि आपका राइट आंसर हो जाएगा। Bandhan financial services private limited ये इसका पूरा नाम है, तो ऑप्शन में आपका बंधन बैंक होगा, तो ये राइट आंसर था। माइक्रो फाइनेंस वित्तीय सेवा की एक श्रेणी है जो उन व्यक्तियों और छोटे व्यवसाय को लक्षित करती है जिनके पास पारंपरिक बैंकिंग और संबंधित सेवाओं तक पहुँच नहीं है। बंधन बैंक का अगर आपसे हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो ये दोस्तों आपका कोलकाता पश्चिम बंगाल में हेडक्वार्टर इसका स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि मौसम को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा नहीं है, नहीं पूछा गया था। हम आपको बताएंगे कि कौन कौन से कारक है, उससे आप क्या कीजिएगा, छांट लीजिएगा, ठीक है। तो मौसम को प्रभावित करने वाला कारक है आपका सूर्य का उदय है, इसके अलावा वायु की उत्पत्ति है, इसके अलावा वायु की गति है, वायु की गति के अलावा आपका वर्षा ऋतु का ना होना है, इसके अलावा समुद्र की निकटता या दूरी आदि आपका है मौसम प्रभावित करने वाले कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि गोदान जो उपन्यास है आपका किसके द्वारा लिखा गया है। यह क्वेश्चन आपका इस प्रकार पूछा गया था कि आपका मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा उपन्यास लिखा गया है, जिसका राइट आंसर आपका क्या था, गोदान था, ठीक है। इसके अलावा मुंशी प्रेमचंद गोदान उपन्यास के लेखक है। उपन्यास सामाजिक आर्थिक अभाव के साथ साथ गांव के गरीबों के शोषण पर आधारित है। अगर आप लोग को टाइम मिले तो ये जो उपन्यास है जरूर पढ़ने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। उपन्यास प्रेमचंद का अंतिम पूर्ण उपन्यास था। उनका जो जन्म है आपका धनपत राय श्रीवास्तव के रूप में 31 जुलाई 1880 को हुआ था, ठीक है। इसके अलावा गोदान के अलावा उनकी जो प्रसिद्ध रचना रचनाएं हैं उसमें आपका एक आपका कर्मभूमि, कर्मभूमि के अलावा गवन, गवन के अलावा निर्मला, निर्मला के अलावा सेवा सदन के अलावा मानसरोवर, इसके अलावा ईदगाह, इनकी प्रमुख सॉरी प्रसिद्ध क्या है रचनाएं हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन पूछा गया कि बक्सर का जो युद्ध है आपका किस वर्ष हुआ था। तो बक्सर का जो युद्ध है फ्रेंड्स यह आपका सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी को हुआ था। अगर आपसे डेट भी पूछा जाए तो उसको भी आप याद रख लीजिए, इसका जो डेट था आपका 22 अक्टूबर को हुआ था। इसके अलावा 22 या कहीं कहीं 23 भी आपका लिखा जाता है, तो दोनों डेटों को आप लोग को याद रखना होगा। ये फ्रेंड्स आखिरकार हुआ किसके किसके बीच था, तो ये फ्रेंड्स आपका ईस्ट इंडिया का जो ईस्ट इंडिया कंपनी और मुगल तथा नवाबों की सेना के बीच लड़ा गया था। उस समय जो ईस्ट इंडिया का कंपनी का जो नेतृत्व कर रहा था वह आपका हेक्टर मुनरो कर रहा था। इसके अलावा बात करें तो नवाबों यानी कि दो नवाब थे आपके, सॉरी तीन नवाब थे। एक तो आपका बंगाल का नवाब था मीर कासिम था, एक आपका अवध का नवाब था शुजाउद्दौला, एक आपका मुगल का नवाब था जो कि मुगल बादशाह उस समय हुआ करता था शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना ने अंग्रेजी कंपनी से लड़ रहा था, लड़ रही थी, फिर भी ईस्ट इंडिया कंपनी ने इन तीनों की संयुक्त सेनाओं को हरा दिया था, ठीक है। इसके बाद इसके पहले एक आपका और युद्ध होता है जो कि दोस्तों आपका प्लासी की युद्ध, प्लासी का युद्ध के नाम से आपका है जो कि जाना जाता है, ठीक है। तो प्लासी का युद्ध अगर आपसे पूछा जाए वो फ्रेंड्स आपका कब हुआ था, तो आपका सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद है जो कि राज्य को राष्ट्रीय महत्व की सुरक्षा स्मारकों की सुरक्षा का निर्देश देता है? तो इसका राइट आंसर आपका अनुच्छेद उनचास, ठीक है, अनुच्छेद उनचास आपके ऑप्शन में दिया गया था, जो कि फ्रेंड्स आपका हंड्रेड परसेंट राइट आंसर था, ठीक है। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद उनचास है वो आपका सांस्कृतिक विरासत की रक्षा के लिए राज्य के दायित्व से संबंधित प्रावधान आपका शामिल करता है। इसके अलावा यह राज्य को राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों की रक्षा करने का भी निर्देश देता है, ठीक है। इसके अलावा अनुच्छेद की बात करेंगे तो अनुच्छेद जो इक्यावन है वो फ्रेंड्स आपका क्या कहता है, तो आपका अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने की जो बढ़ावा देने के लिए जो संबंधित प्रावधान है वो आपका अनुच्छेद इक्यावन में है। इसके अलावा अनुच्छेद पचास में क्या है, तो कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, इसका जो संबंधित प्रावधान है वो आपका अनुच्छेद पचास में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि भारत में सबसे ज़्यादा जो कपास का उत्पादन करने वाला राज्य का नाम बताना था, लेकिन आपसे फर्स्ट नहीं पूछा गया था, आपसे सेकंड पूछा गया था। तो सेकंड पूछा गया था तो इसका राइट आंसर आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आपसे अगर फर्स्ट पूछ दिया जाए या फर्स्ट पहले भी पूछा जा चुका है तो उसका राइट आंसर आपका गुजरात था। लेकिन आपसे सेकंड पूछा गया है, हमने हम आपको दो बार बता दिए कि सेकंड ही पूछा गया है, तो आप कॉमेंट नहीं कीजिएगा कि ये प्रश्न आपका पूछा ही नहीं गया था। इसके अलावा जो कपास है एक आपका खरीफ फसल है, विश्व की बीस परसेंट जो कपास है उसकी खपत है जो कि भारत में ही होती है। भारत के शीर्ष कपास उत्पादक राज्यों को देखें तो पहला स्थान पे गुजरात, दूसरा पे महाराष्ट्र, तीसरा पे तेलंगाना। अगर तीसरा आपसे कल पूछ दिया जाए तो तेलंगाना उसको हिट कीजिएगा। चौथा पर आंध्र प्रदेश, पांचवा पे मध्य प्रदेश, छठा की बात करेंगे तो कर्नाटक, कर्नाटक के बाद हरियाणा, आठवां पर राजस्थान, नौवां पे उड़ी सॉरी पंजाब और दसवां पे आपका उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया अल्लरमर वेली का जो संबंध है आपका किस शास्त्रीय नृत्य से है। तो ये तो दोस्तों हमने आपको फर्स्ट ही शिफ्ट में बताया था कि इनका जो संबंध है आपका भरतनाट्यम से है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, भरतनाट्यम इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने नाट्य शास्त्र एकेडमी की स्थापना की थी, इसको भी आप याद रख लीजिएगा। इसके अलावा दीप दीपा शिखा डांस फाउंडेशन की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में इन्हीं के द्वारा किया गया था। एंड उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें पद्मश्री का भी अवार्ड है जो कि दिया गया है। इसके अलावा दो हज़ार एक में इन्हें संगीत नाटक एकेडमी का अवार्ड दिया गया है और दो हज़ार चार में इन्हें पद्म भूषण का अवार्ड है जो कि दिया गया है। इतना फैक्ट तो आपको बता दिए हैं। आशा करते हैं कि वीडियो है जो कि आपको पसंद आया होगा। यही प्रश्न अभी तक आपके मिले हैं, बाकी दो तीन प्रश्न जो नहीं मिले हैं आशा करते हैं कि आप लोग कमेंट सेक्शन में उसको बता ही दीजिएगा। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपको एस एस सी दो हज़ार तेईस में जितने एग्जाम हुए उसका पीडीएफ लेना चाहते हैं विद एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ, साथ में SSC MTS का पीडीएफ लेना चाहते हैं, अगर आप ये लीजिएगा तो SSC MTS का पीडीएफ आपको उसी में मिल जाएगा। लेकिन सिर्फ SSC MTS का लेना चाहते हैं तो मात्र बीस रुपये में आप इसको ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर पर संपर्क कर लीजिएगा, दो व्हाट्सअप नंबर आपके सामने दिए गए हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग कल के फर्स्ट शिफ्ट के वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।